ये देखिए फ्रेंड्स, आज मैंने ये सलवार बनाई है। देखिए कितना प्यारा लुक आया है प्लेन और प्रिंटेड का, और इसमें मैंने छोटे छोटे स्टोन्स भी लगा लिए हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.
Hello friends, आज मैं आपको designer salwar बताऊंगी, जिसके लिए देखिए मैंने प्रिंटेड और प्लेन कपड़ा लिया है। तो जो मेरा ये प्रिंटेड कपड़ा है ये तो लिया है मैंने ढाई मीटर, और जो मेरा ये प्लेन कपड़ा है ये लिया है मैंने दो मीटर। तो सबसे पहले हम इसमें से अपने पार्ट निकालेंगे। जैसे हमारा ये दो मीटर कपड़ा है, इसमें से क्योंकि हमें इसकी पार्ट की लंबाई ज़्यादा चाहिए, हमें चाहिए करीबन सत्तर या अस्सी इंच चाहिए पार्ट की लंबाई, और चौड़ाई हमको चाहिए आठ इंच। तो हम इसमें से पहले अपने पार्ट निकालेंगे। इसमें हमें जॉइंट भी लगाना पड़ेगा बीच में, क्योंकि कपड़ा काफ़ी ख़राब होगा, तो इस वजह से हम दो जॉइंट लगाएंगे बीच में, और इसमें से हम अपनी कली और बेल्ट निकालेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम अपने पार्ट निकालते हैं। तो देखिए ये मेरे पार्ट के लिए कपड़ा है, ये मैंने सीधा कट कर लिया है क्योंकि फिर दिक्कत होती है इसे फोल्ड करने में। तो देखिए ये यहाँ पे मेरा जॉइंट आएगा। जैसे मेरा दो मीटर कपड़ा था तो दो मीटर को मैंने हाफ कर लिया है, चालीस चालीस इंच को, मतलब चालीस इंच के एक पार्ट है और चालीस इंच का दूसरा पार्ट है। आप इससे कम या ज़्यादा कर सकती हैं। और देखिए इसको मैंने फोर लेयर में रखा है क्योंकि हमको चार पार्ट चाहिए। ये एक पैर के पार्ट हो गए और ये दूसरे पैर के पार्ट हो गए, क्योंकि जॉइंट लगा के इसमें हमें प्लेटें डालनी है। तो ये हमारे पार्ट कंप्लीट हो गए और चौड़ाई हमने इसकी आठ इंच ली है। अगर आप बड़ी मोहरी पहनती हैं तो आप नौ इंच भी ले सकती हैं, लेकिन ये हमारा साइज सही है। अब ये पार्ट हमारे बहुत सिंपल हैं, ये मैंने कट कर लिए हैं। अब मैं आपको इसकी कली कट करना बताऊंगी। अब देखिए सबसे पहले हम अपनी बेल्ट निकालेंगे। जो हमारा ये कपड़ा है इसमें से निकालेंगे हम प्रिंटेड में से। तो देखिए बेल्ट की जो हम लंबाई रखेंगे वो हम बाईस इंच रखेंगे। तो इसमें हम दो इंच कपड़ा ज्वाइंट कर लेंगे क्योंकि इसकी बीस इंच है, और जो इसकी हम लंबाई रखेंगे बेल्ट की वो रखेंगे हम नौ इंच। ये सलवार हमें चालीस इंच की बना के तैयार करनी है। और यहाँ से भी नौ इंच लेंगे हम, और इस निशान को हम इस निशान से इस तरीके से सीधा करके मिलाएंगे और फिर अब इसकी हम कटिंग कर देंगे। और जो इसमें हम दो इंच दो इंच कपड़ा जोड़ेंगे वो हम सिलाई करते टाइम जोड़ लेंगे। अब जो मेरा बाकी का कपड़ा बचा है अब इसमें से मैं अपनी कली निकालूंगी। अब ये बेल्ट हो गई हमारी। अब इस कपड़े को मैं पहले टू लेयर में बिछा लूंगी अच्छे से, फिर इसमें से हम अपनी कली निकालेंगे।
अब देखिए जो मेरा बेल्ट निकालने के बाद जितना मेरा प्रिंटेड कपड़ा बिछा बचा है इसको मैंने टू लेयर में बिछा लिया है कली के लिए। पार्ट और बेल्ट हमारी निकल चुकी है, अब हमारी कली निकलेंगी इसमें से। तो देखिए सिर्फ टू लेयर में बिछाना है। अब मैं इसकी आसन का निशान लगाऊंगी इसके ऊपर। तो हम आसन के लिए यहाँ से लेंगे सोलह इंच, सोलह इंच का आसन हमारा तैयार होगा। तो हम यहाँ से लेंगे आठ इंच और उसके बाद जो दूसरा कोना है उस साइड से भी हम आठ इंच लेंगे। ये दूसरा आसन होगा और इसमें हम चौड़ाई नहीं रखेंगे, बिल्कुल इसे सीधा मिलाएंगे। अगर आप कली की चौड़ाई रखना चाहती हैं तो ऐसे एक इंच पे निशान लगा सकती हैं, लेकिन ये designer salwar है तो इसमें हम चौड़ाई नहीं रखेंगे। ये बिल्कुल नॉर्मल कटिंग की तरह। देखिए इस निशान को मैं इस वाले निशान से तिरछा करके मिलाऊंगी, इस निशान को मैं वहां तक मिला लूंगी। अब देखिए मैंने इस आसन से और उस आसन तक निशान लगा लिया। अब दो कली मेरी इस साइड से निकल जाएंगी और दो कली मेरी इस साइड से निकाल निकल जाएंगी। तो प्रिंटेड कपड़ा है, हल्का हल्का दिखाई दे रहा है निशान। तो अब हम इसे कट करेंगे। अब देखिए जो हमने आठ इंच का निशान लगाया था आसन का, हम यहाँ से इसको इस तरीके से कट करते हुए ले जाएंगे उस दूसरे आसन तक। और जो हमारी ये बंद की साइड है उधर उसे हम अलग कर लेंगे। जैसे आसन की साइड से बंद है और एक साइड कली वाली बंद है, तो उसको हम ऐसे अलग कर देंगे, खुली कर लेंगे।
अब देखिए सलवार की कटिंग मेरी हो चुकी है। ये बेल्ट हो गई, ये कली हो गई और ये पार्ट हो गई। अब हम आपको इसकी सिलाई करना बताएंगे किस तरीके से हम ये सिलाई करेंगे।
अब देखिए आप, अब मैं आपको इसे सिलना बताऊंगी। सबसे पहले तो जैसे हमारे पार्ट थे ये हमको मैंने चालीस चालीस इंच के कट किए थे। सबसे पहले मैं इनको ज्वाइंट कर लूंगी, ये बीच से ज्वाइंट करके, तो इसकी जो लंबाई है वो अस्सी इंच हो जाएगी। यहाँ से सिल लेंगे हम इसको बीच में से। सिलने के बाद एक सिलाई हम, और ये हम ये ध्यान रखिए उल्टी साइड से सिलना है कपड़ा हमको। और फिर इसे देखिए सीधा करके इस तरीके से एक सिलाई इसके ऊपर लगा लेंगे ताकि ये कपड़ा हमारा उधड़े ना, बराबर रहे। सिलाई हम पूरी कंप्लीट कर लेंगे।
अब देखिए मैंने इसको बीच से ज्वाइंट कर लिया है। उसके बाद हम एक कली उठाएंगे अपनी और देखिए कली का सेंटर निकालेंगे। ये मैं आपको सबसे इजी तरीका बता रही हूँ ये सलवार सिलने का। तो देखिए ये तो नीचे की बॉटम की साइड है, जहाँ से हम प्लेट डालते हैं वो साइड है। इसको बिल्कुल ऐसे नाप के और इसका सेंटर एक कट लगा लेंगे, लंबाई की तरफ से कट लगाना है। ये कट हो गया। अब हमको इस चीज़ का अंदाज़ा रहेगा कि आधी प्लेट हमारी इतने में आएंगे और आधी प्लेट इतने में, और इसका सेंटर हमारा है ही। अगर सेंटर नहीं है तो आप सेंटर कर सकती हैं इसका, क्योंकि मेरे तो दो पार्ट बराबर जुड़े हुए हैं तो इसमें हमें कट लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए हम इस पार्ट को इस तरीके से रखेंगे, ऐसे करके ये पार्ट हमने सीधा रख लिया और जो हमारा ये वाला हिस्सा है इसको हमें उल्टा रखना है इस तरीके से। इसको सीधा सल प्रिंटेड कपड़े को और प्लेन कपड़े को उल्टा, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। अब देखिए हम इसके ऊपर रख लेंगे। ये आप ऐसे भी डायरेक्ट सिल सकती हैं, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और पहले हम करीबन एक इंच के बराबर सीधी सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। अब देखिए अब ये प्लेट है जो, अगर हम इसका मुंह ऐसे कर देंगे तो इसका, हम इसे सीधा करेंगे तो इसका मुंह आएगा नीचे की साइड को, लेकिन हम इसको नीचे की साइड करेंगे प्लेट को तो इसका मुंह हम सीधा करेंगे तो ऊपर की साइड आएगा। इस चीज़ का आप खास ध्यान रखें। तो हम इसका मुंह नीचे की करेंगे, नीचे की तरफ करेंगे और ये हमें करीबन एक या सवा इंच की प्लेट डालनी है। तो जो मेरा चालीस इंच का कपड़ा है उतनी प्लेट मुझे आधे कपड़े में डालनी है। देखिए इस तरीके से अच्छे से बराबर कर लेंगे कपड़े को। आप चाहें तो थोड़ा डिस्टेंस दे के भी डाल सकती हैं। अगर आप कम कपड़ा लेना चाहते हैं तो कम भी कपड़ा ले सकती हैं। अभी देखिए ये हमारा जो मैंने कट लगाया था वो कट मेरा आ चुका है। ये देखिए ये मतलब आधा आधी प्लेट हमारी इतने कट तक भर चुकी है। अब बचा हमारा आधा कपड़ा और आधा ही कपड़ा हमारा ये प्लेन बचा है और आधा ही प्रिंटेड। तो उसी हिसाब से हम इस आधे कपड़े की प्लेट भी ऐसे ही भरेंगे। अब इससे हमें इस चीज़ का अंदाज़ा रहेगा कि हमारी इतनी प्लेट इतने कपड़े में आ चुकी है। अगर हम इसे डायरेक्ट भरते हैं तो पता नहीं रहता कि कितने कपड़े में कितनी प्लेट भरनी होती है, तो इससे दिक्कत बहुत होती है। और प्लेट उल्टी साइड रख के नीचे की तरफ मुंह करना है, जिससे ये मुंह ऊपर की साइड आए जब हम इसे सीधा करें तो।
और नीचे से हम एक इंच के बराबर कपड़ा छोड़ देंगे, मतलब इस प्रिंटेड प्लेन में से इसमें हम कोई प्लेट नहीं भरेंगे मोहरी के लिए। ऐसे ही मैं ये पूरी कली में भर लूँगी, बिल्कुल बराबर बराबर करके। अब देखिए मेरा ये लास्ट आ चुका है। अब इसमें मैं थोड़ा सा कपड़ा छोड़ दूंगी, थोड़ा सा भर के, और एक इंच के बराबर कपड़ा मैं खाली छोड़ दूंगी इस तरीके से, क्योंकि ये खाली कपड़ा होगा तो हम जब मोहरी बनाएंगे तो इस थोड़ा इजी हो जाएगा। अब ये देखिए, अब मैं आपको समझाती हूँ। अब देखिए, अब जो हमारी ये प्लेट है इनका मुंह अब ऊपर की तरफ आया है। अगर हम ऊपर की साइड करते तो, तो नीचे की, क्योंकि अब हमें ऊपर की तरफ ही लाना है इनका मुंह, ताकि हम जो बीच में डिजाइन लगाएं जिससे हम इसे ऐसे नीचे की साइड कर सकें। तो इस तरीके से इस चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। अब हम दूसरी कली उठाएंगे और दूसरी साइड से हम इसी तरीके से इन प्लेटों को ऐसे पकड़ पकड़ के बता, बनाना बताऊंगी मैं आपको। अब मेरी ये कली थी, इसमें भी मैंने सेंटर में कट लगा लिया है। ये देखिए, ये सेंटर का कट है मेरा, इसमें भी कट लगा लिया है। अब इसको हम उल्टा रखेंगे, सीधी साइड को इस तरीके से ऐसे करके उल्टा रख लेंगे हम इसको ऐसे। और जितना कपड़ा मैंने उस साइड छोड़ा है उतना ही हमें इस साइड छोड़ना है। और देखिए हम इस तरीके से इनको बराबर कर लेंगे इस वाले हिस्से को। अब हमें यही प्लेट पकड़ के और यही प्लेट का मुंह हमें इस तरीके से, देखिए ये थोड़ा इजी हो जाएगा, मतलब ऐसे ही प्लेट का मुंह पकड़ के और ऐसे ही डालना है, लगानी है मतलब ऐसे। ये देखिए बिल्कुल हमारी बराबर आनी चाहिए ये प्लेट। और अच्छे से खींच लें कपड़े को, चाहे थोड़ा टाइम लग जाए लेकिन ये हमारी ऐसे ही बराबर आनी चाहिए इस तरीके से। ये आप देख ले पहले अच्छे से बराबर करके कि हमारी सही आ रही है नहीं, तभी सिलें।
देखिए इस तरीके से। अगर हमारा कली का कपड़ा थोड़ा बहुत छोटा बड़ा हो जाएगा तो उसे हम बराबर कर लेंगे, लेकिन हमारी जो ये प्लेट है ये हमारी बिल्कुल बराबर आनी चाहिए इस तरीके से। जितनी भी हमने प्लेट डाली है इसमें उस, उनको हम इसी तरीके से पकड़ पकड़ कर इस सेंटर तक लाएंगे। सेंटर का तो पता ही रहता है कि हमारा सेंटर कहाँ से कहाँ तक आएगा। देखिए ये हमारा सेंटर आ चुका है, तो हमें कोई दिक्कत नहीं हो रही है। तो देखिए सेंटर आ चुका है और जैसे मैंने इसमें प्लेट डाली थी इस तरीके से, ऐसे ही मैं इधर भी डाल दूंगी प्लेट। कुछ भी नहीं करना, सिर्फ उस प्लेट का मुंह पकड़ के और इस साइड लाना है, बिल्कुल उसी शेप में, बिल्कुल अच्छे से बराबर करेंगे कपड़े को। ऐसे ही हमें नीचे तक भरेंगे। अब देखिए मैंने ये पूरे बॉटम मतलब नीचे तक भर ली है प्लेट। ये देखिए ये नीचे तक मेरी भर के कंप्लीट हो चुकी है। इधर की साइड हमने थोड़ा थोड़ा कपड़ा मैंने छोड़ दिया है, क्योंकि मैं इसमें मोहरी लगाऊंगी तो मोहरी में दिक्कत होगी, इस वजह से मैंने थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ दिया है। अब उसके बाद देखिए जो हमारा बीच वाला हिस्सा है, सबसे पहले हम इसमें सेंटर कर लेंगे इसके पार्ट में। तो देखिए क्योंकि हमें बीचा बीच में सिलाई लगानी है, तो ये हो गया इसका सेंटर, ये हो गया। और अब उसके बाद हम इसको ऐसे रख लेंगे कपड़े को और यहाँ से सिलाई लगाएंगे इसमें।
अब जैसे हमारा इन प्लेटों का मुंह ऊपर की साइड है, ठीक है, ऊपर की साइड है, तो हमें ऐसे ही बिल्कुल इसी शेप में मुंह को ऐसे पकड़ के नीचे की साइड करना है। बिल्कुल बीचा बीच में सिलाई लगानी है। ये देखिए उसी प्लेट का मुंह पकड़ के नीचे की साइड सिल देना है और बाकी कुछ नहीं करना हमको। देखिए अच्छे से फैला लें पहले। अगर आपको ऐसे दिक्कत आती है तो पहले कोई पिन या कच्चा भी कर सकती हैं आप। सिलाई हमारे बीचा बीच में होनी चाहिए बिल्कुल। ऐसे देखिए अच्छे से खोलते हुए कपड़े को, और ऐसे ही हम नीचे की साइड प्लेट डालते जाएंगे। और जो मेरा दूसरा पार्ट है, मतलब दूसरी मोहरी है और पार्ट है, उसको भी सेम हमें इसी तरीके से तैयार करना है, उसमें कुछ भी अलग नहीं है, सेम इसी तरीके से तैयार करना है। उसके बाद हम इसकी बेल्ट को तैयार कर लेंगे। बेल्ट तैयार करना भी बहुत नॉर्मल है, वो मैंने बहुत सारी वीडियो में बता रखा है। देखिए बस उनको नीचे की साइड करना है, प्लेट पकड़नी है, इस तरीके से नीचे की साइड सिलाई लगा देनी है। अब ये सिलाई मेरी कंप्लीट हो चुकी है।
अब देखिए मैंने बेल्ट को भी तैयार कर लिया है। ये डोरी डालने वाली साइड, अब इसका हम सेंटर निकालेंगे। तो बेल्ट को हम इस तरीके से खोल के और देखिए इसके सेंटर पे हमने कट लगा लिया है। ये बैक साइड है इसकी। और देखिए जो हमारी प्लेटें आएंगी वो हमारी, क्योंकि हमने पार्ट आठ इंच के लिए हैं तो वहाँ तक हमारी एक दो प्लेट ही आएंगी, वो मैं आपको लगाते टाइम बताऊंगी। तो ये मैं उन्नीस इंच पे निशान लगाऊंगी, मतलब थोड़ा सा ही कपड़ा मेरा खाली रहेगा, बाकी मेरे पूरे कपड़े में प्लेट आएंगी ये इस तरीके से।
अब इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो हमारे ये कट है और हमारा एक ये कट है, ये तो इस सेंटर का हो गया, तीन कट है, मतलब यहाँ से यहाँ तक हमारा इतना कपड़ा खाली रहेगा। ये देखिए ये कपड़ा मेरा खाली रहेगा छः इंच तक, छः इंच तक कोई प्लेट नहीं होगी, बाकी पूरे कपड़े में प्लेटें होंगी। तो सबसे पहले हम अपना आसन ज्वाइंट कर लेते हैं। ये मैंने पूरे में सिलाई लगा ली है दोनों पार्ट तैयार करके। सबसे पहले हम इसका आसन ज्वाइंट कर लेंगे दोनों साइड का, ये भी सीधी साइड होनी चाहिए और ये भी। अब मैं ये आसन ज्वाइंट करके इनको तैयार कर लूँगी। अब देखिए मैंने अपने दोनों आसन ज्वाइंट कर लिए हैं। अब हम बेल्ट को नीचे रखेंगे और इस सलवार के कपड़े को ऊपर रखेंगे और बिल्कुल सेंटर से सेंटर मिलाएंगे, आसन का सेंटर भी और अपने जो बेल्ट है उसका सेंटर भी। और फिर इसमें हम प्लेटें डालेंगे। जो सबसे पहले हम प्लेट डालेंगे उसका मुंह हम इस साइड करेंगे। ये देखिए ऐसे प्लेट को पकड़ के और उसका मुंह मुझे इस साइड करना है। और ये खूब मुझे दो दो या डेढ़ डेढ़ इंच की प्लेटें डालनी है। अब ये हमारे पार्ट की साइड आ चुकी है। तो पार्ट की साइड से मैं बताऊंगी हमें किस तरीके से प्लेट डालनी है, क्योंकि हम अगर पार्ट में प्लेट डालेंगे तो इससे जो बीच का डिज़ाइन है वो अच्छे से दिखाई नहीं देगा। तो इस वजह से ये देखिए हम इस तरीके से कपड़ा लेंगे और थोड़ा थोड़ा कपड़ा लेके हम इस तरीके से ऐसे यहाँ पे दो तीन प्लेट इधर डाल देंगे छोटी छोटी, बाकी हमको ये सीधा ही सिलना है। बस साइड में प्लेट डाल सकते हैं, बाकी बीच में नहीं डालनी है, क्योंकि अगर बीच में डालेंगे तो इसके डिज़ाइन का पता नहीं पड़ेगा। अब ऐसे ही हम इस साइड डाल देंगे। इसको पहले हम सीधा सिल लेंगे। देखिए ऐसे सीधा सिलेंगे।
और फिर यहाँ से स्टार्ट कर देंगे छोटी छोटी प्लेट डालना इस तरीके से। बस साइड में डालनी है, बीच में नहीं डालनी है, इस चीज़ का ध्यान रखें। बीच हमारा बिल्कुल खाली होना चाहिए। और देखिए फिर से हम दूसरी कली को ऐसे ही लाएंगे सिलते हुए, इस तरीके से उठाना है प्लेट को। अभी देखिए पूरे कपड़े की प्लेट मुझे उसी कट तक डालनी है जो मैंने आपको निशान बताया था। ये देखिए ये रहा मेरा वो कट, ये वाला, और ये सेंटर का कट है। तो एक प्लेट के लिए कपड़ा हम इसी में से रख लेंगे। ये रही प्लेट, हम अभी बीच का सेंटर है तो ये प्लेट का मुंह हम इस साइड ही करेंगे ऐसे, और इसको हम इतना ही खाली छोड़ देंगे जितना हमने उस साइड। ये दूसरा कट है हमारा, देखिए बैक का ही, और इसका मुंह हम अपनी तरफ को करेंगे दूसरी प्लेट का। मतलब ये एक साइड की हो गई एक पैर की, ये दूसरे साइड की हो गई, तो इनका मुंह मैं अपनी तरफ को करूंगी। और यहाँ से हम इसे खाली सिल देंगे बिल्कुल, क्योंकि हमें छः इंच कपड़ा खाली छोड़ना है। देखिए छः इंच कपड़ा हमारा बैक में खाली रहेगा, बाकी हमारा अब जितना भी कपड़ा है उसमें हमारे पूरे में प्लेट आएंगी। तो इस तरीके से अब इनका मुंह मुझे अपनी तरफ को करते हुए चलना है। ऐसे खूब चौड़ी चौड़ी प्लेट डालनी है। अब ऐसे ही मैं ये प्लेट अपनी तरफ को आसन तक लेके आऊंगी।
अब देखिए मैं आपको इसकी मोहरी बनाना बताऊंगी। तो मोहरी बनाने के लिए सबसे पहले देखिए ये हमारा बॉटम का पार्ट है और ये हमने बुकरम ली है। बुकरम की चौड़ाई मैंने दो इंच ली है और लंबाई बिल्कुल इसके बराबर ली है जितनी हमारी मोहरी की लंबाई है। और ये मैंने कपड़ा लिया है। अब सबसे पहले हम इस कपड़े को इसके नीचे बिछाएंगे। आप कोई भी कपड़ा ले सकती हैं।
और इसे सीधी साइड रख लेंगे। पहले कपड़े को रखेंगे फिर बुकरम को रखेंगे और इन तीनों चीज़ों के ऊपर हम इस तरीके से सिलाई लगा देंगे। सिलाई को ज़्यादा नहीं लगाना है चौड़ाई में, वो आधा इंच की दूरी से ही लगाना है। देखिए बिल्कुल बराबर करके हमारी तीनों चीज़ साथ में सिलनी चाहिए। इसे एक्स्ट्रा कपड़े को मैं काट दूंगी। और उसके बाद देखिए जो हमारा ये कपड़ा है अब इसे हम अंदर की तरफ ऐसे सिल लेंगे, उल्टी साइड को सिल देंगे कपड़े को। इस साइड से बराबर करेंगे बिल्कुल। और फिर देखिए इसको हम ऐसे करके बिल्कुल एक सिलाई लगाएंगे सीधी करके। इस सीधी साइड को हम इसको उल्टी साइड पलट के और सीधी साइड को इस तरीके से बिल्कुल बराबर करके एक सिलाई लगा लेंगे। अच्छे से इस सिलाई को लगा के हम कंप्लीट करेंगे।
अब देखिए, अब फिर इसके बाद हम एक और सिलाई लगाएंगे इससे थोड़ी सी दूरी पे, और फिर इस पे हम को आप कोई भी डिज़ाइन बना सकती हैं। इस तरीके से एक डिज़ाइन बना लेंगे और फिर सीधी सिलाई लगाएंगे।
और जो मेरी दूसरी मोहरी है उसको भी सेम मैं इसी तरीके से बनाऊंगी। फिर एक और सिलाई लगा के इसे हम इस डिज़ाइन को पूरा कर लेंगे और दूसरी मोहरी को भी हम इसी तरीके से बना के कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए मोहरी बना के मैंने कंप्लीट कर ली है। अब मैं इसमें फिटिंग दूंगी। ये हम इस तरीके से ऐसे पकड़ेंगे, जितनी आप चौड़ी मोहरी पहनती हैं उस हिसाब से ऐसे रख के और निशान लगा लें। तो देखिए मैं जो इसकी चौड़ाई रखूँगी, देखिए मैं जो इसकी चौड़ाई रखूँगी वो मैं सात इंच तक रखूँगी, सात इंच तक रखूँगी मैं इसकी चौड़ाई। और फिर मैं इसके ऊपर इस तरीके से सिलाई लगाऊंगी। और सिलाई को देखिए हमें हल्का सा तिरछा करके ही लगाना है। और इस सिलाई को हम आसन तक लेके आएंगे और इस दूसरी साइड से भी। और पूरी सलवार को हम इसी तरीके से सिल लेंगे जैसे नॉर्मल सलवार को हम सिलते हैं। बाकी अब इसमें कुछ भी नहीं करना, आसन से आसन मिला के सिलाई लगानी है और दूसरी साइड से भी नाप के हम इसी तरीके से सिलाई लगा के इसको कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए मेरी सलवार बन के तैयार हो चुकी है। इस तरीके से प्लेन और प्रिंटेड का लुक आया है। देखिए, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.